हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक फील्ड में नए हैं तो यह जो वीडियो है आपके लिए है। इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। आज की इस वीडियो पर मैं आपको सीआरटी टीवी पर आने वाले एक फॉल्ट के बारे में जानकारी दूंगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने टेलीविज़न को ऑन किया हुआ है और इस पर फॉल्ट क्या है, तो इस पर फॉल्ट यह है कि आप देख सकते हैं इस पर केवल ब्लू और ग्रीन कलर हमें दिखाई दे रहा है और जो रेड कलर है तो वह बहुत ही बारीक हल्का सा दिखाई दे रहा है। और दोस्तों, आपने सब कुछ बदल कर देख लिया है। कई लोग क्या करते हैं कि मेन आईसी भी चेंज कर देते हैं, बेस भी चेंज कर देते हैं, बेस पर जो ट्रांजिस्टर लगा होता है उसे भी चेंज कर देते हैं, लेकिन उनका फॉल्ट ये सॉल्व नहीं होता है। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि सिंपल सा आप सबसे पहले अगर सब कुछ चेंज करके देख लेते हैं तो आप सब कुछ चेंज करने के पहले अगर इस प्रकार का फॉल्ट आता है तो सबसे पहले आप picture tube का जो कैथोड होता है उसे चेक करना सीख लें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि picture tube का जो तीनों कैथोड होता है, ब्लू, ग्रीन और रेड, उसे आप केवल एक मिनट में किस प्रकार से चेक कर सकते हैं कि हमारा जो खराबी है picture tube से है या फिर किट में खराबी है। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले आपको केवल एक मल्टीमीटर का प्राड लेना है, आप देख सकते हैं इस प्रकार से। और अब आपको क्या करना है, और अब दोस्तों आपको क्या करना है, तो आपको टेलीविज़न को ऑन कर लेना है। तो अब दोस्तों हम क्या करेंगे, तो हम ये मल्टीमीटर का जो प्राड है तो इसे लेंगे, इसे आपको इस ट्यूब के अर्थिंग में इस प्रकार से लगा देना है। और अब दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो picture tube है इसका जो नेक है पतले गन का नेक है, तो आप देख सकते हैं इधर से आपका नीचे की तरफ से यह ब्लू कैथोड है और इधर से आप देख सकते हैं यह इसका ग्रीन कैथोड है और यह दोस्तों इसका रेड कैथोड है। तो अब दोस्तों आप किस प्रकार से तीनों कैथोड को चेक करेंगे। अब आपको क्या करना है कि बारी-बारी से तीनों कैथोड को चेक करना है। दोस्तों मैं आपको तीनों कैथोड को चेक करके बताऊँ किस प्रकार से करते हैं। आपके टीवी पर जो कलर नहीं आ रहा है आप उसे चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि टीवी हमारा चालू है। और अब दोस्तों आपको बारी-बारी से, जैसे कि सबसे पहले मैं इसका जो ब्लू कैथोड है, ये जो मल्टीमीटर का फ्रॉड है, इसे हम एक सेकंड के लिए इस पर लगाएंगे। तो दोस्तों आपको स्क्रीन पर जो ब्लू रंग है तो तेज़ी के साथ में एक बार चमकेगा, इसका मतलब कि आपका ब्लू कैथोड सही है। इसी प्रकार से आपको ग्रीन और रेड कलर चेक करना है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ब्लू कैथोड को चेक करके दिखाता हूँ।
तो आप देख सकते हैं ब्लू कलर स्क्रीन पर चमका। तो दोस्तों इसका ब्लू कैथोड सही है। अब इसके बाद ये जो इसका ग्रीन कैथोड है, इस पर हम एक सेकंड के लिए इस प्रकार से, इस प्रकार से इस प्राट को रखेंगे एक सेकंड के लिए। दोस्तों अब स्क्रीन पर आप देखिएगा तो आप देख सकते हैं कि ग्रीन कलर भी स्क्रीन पर चमक रहा है। तो दोस्तों ग्रीन कैथोड भी इसका सही है। और अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह जो जी टू वाला पॉइंट है, इसके नीचे वाला जो पॉइंट है, ये इसका रेड कैथोड का है। और दोस्तों इसमें जो समस्या का है, रेड कलर प्रॉपर तरीके से नहीं आ रहा है। तो दोस्तों अब हम इस पर एक सेकंड के लिए इस प्राट को टच करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं इस पर प्राट टच कर रहा हूं, तो आप देख सकते हैं इसका मतलब दोस्तों ये जो कैथोड है तो कमज़ोर हो चुका है। और अब आपको क्या करना है, तो आपको इस पोजीशन में इस रेड कैथोड वाले पॉइंट को, अगर आपके पास picture tube चार्जर है तो दोस्तों आपको इसे चार्ज कर देना है। इस प्रकार से आप किसी भी टीवी पर अगर फॉल्ट आता है तो दोस्तों आप इस प्रकार से कैथोड को चेक कर सकते हैं कि प्रॉब्लम क्या picture tube से तो नहीं है। अगर दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।